आज हम बात करेंगे Dylan Thomas के द्वारा लिखी गई एक बहुत ही शानदार पोएम fern hill. इस पोएम में बताते हैं कि जब वो बच्चे थे तो वह अपने आंट के खेत में जाते थे और वहाँ पर किस तरह से वे अपने वेकेशंस को बिताते बिताते थे, उनकी बात करेंगे। बात करेंगे पहले स्टेंजा की। जब मैं छोटा बच्चा था तो उस समय एप्पल के ब्रांचेस के नीचे सोता था। आसपास के पेड़ पौधों एवं घरों को देख करके ऐसा लगता था कि वे सभी खुश हैं और उन्हें देख करके मुझे भी खुशी होती थी और मेरी खुशी घास के समान जीवित होती थी। यानी कि जिस तरह से एक घास हरी भरी है, उसी तमा, उसी समान मेरी खुशी भी जो है हरी भरी है, यानी कि उसे बहुत ज़्यादा खुशी होती थी। रात के वक्त घाटी के ऊपर तारे सितारे चमकते हैं और वो तारे सितारे जितने जीवंत दिखाई देते थे, जितने विविध दिखाई देते थे, उतना ही विविध उसकी खुशी हुआ करती थी। समय ने खुद मुझे ये सब आनंद लेने के लिए मौका दिया। वो सभी मेरे लिए सुनहरे दिन थे। मैं जी भर के उन दिनों को जीता था। मैं उन दिनों अपने आप को राजा के समान, एक प्रिंस के समान समझता था, क्योंकि मेरे आसपास बहुत सारे एप्पल के पेड़ और गाड़ियाँ हुआ करती थी। इन सब में अपने आप को एक प्रिंस की तरह महसूस करता था, एक राजा की तरह अपने आप को फील करता था। ऐसा लगता था कि इन सब का निर्माण मैंने ही किया, यानी कि इन सबको मैंने ही बनाया है। जब मैं अपने आप को यहाँ पर पाता था तो एक फेमस आदमी की तरह, एक सेलिब्रिटी की तरह महसूस करता था। मैं गाना गाता था जैसे कि मैं अपने घर में ही हूँ। सूरज तेज़ी से चमक रहा था और समय ने मुझे खुद मौका दे रखा था कि मैं इन सुनहरे मोमेंट्स को, इन गोल्डन मोमेंट्स को पूरी तरह से एंजॉय कर सकूँ और एक केयर फ्री बच्चा बन करके ऐसा महसूस करता था जैसे कि मैं ही हंटर हूँ और मैं ही हर्ट्समैन हूँ। और जब भी मैं अपने ट्रम्पेट को बजाता था तो उस ट्रम्पेट की ध्वनि के साथ साथ गाय और लोमड़ी और अन्य जानवर वो भी मेरे साथ गाना गाते थे। मैं पत्थर को उठा करके जब पानी में मारता था या पानी में जब फेंकता था तो नदियाँ भी पवित्र लगती थी। मैं अपना पूरा दिन ऐसे ही निकालता था। वहाँ पर किसी के द्वारा उगाई गई घास घर की छत के जितनी लंबी हो चुकी थी और उसी घर से जब चिमनी से धुआँ निकलता था तो ऐसा लगता था जैसे कि संगीत की धुन वहाँ से निकल रही हो। मैं बिल्कुल फ्रेश हवा और ताज़ा हवा में आनंद करता था, वहाँ पर एंजॉय लेता था और वहाँ पर जलने वाली जो आग है वो भी घास के समान हरी थी। रात में तारों के नीचे सो नहीं पाता था क्योंकि ऐसा लगता था जैसे उल्लू इस खेत को उड़ा ना ले जाए। उस रात को चाँद की जो सुनहरी चांदनी है उसके नीचे जब मैं सोता था तो बहुत सारे पक्षी और नाइट जार्स की आवाज़ें मुझे सुनाई देती थी। वहाँ घोड़ों का एक अस्तबल भी था जो रात में घोड़े इतने काले थे कि वह दिखाई भी नहीं देते थे, लेकिन हाँ, उनके ऊपर जो सफ़ेद बाल थे वो बिल्कुल चमकते हुए दिखाई देते थे। फार्म पूरी तरह से गायब हो जाता था, लेकिन जब मैं सुबह उठता था सो करके तो फार्म फिर से मेरे सामने आ जाता था। ऐसा लगता है जैसे कि एक नया फार्म मेरे सामने आ गया हो। और ये सभी घटना देख करके मुझे लगता है जैसे एक भटकता हुआ आदमी ओस में अपने कंधे पर मुर्गा बिठा करके सुबह मेरे सामने आ गया हो। पूरा चमकता हुआ खेत लगता था, पूरा आसमान जो रात में गायब हो जाता था वह सुबह लौट करके वापस आ जाता था। ऐसा लगता था जैसे भगवान ने सबसे पहले इस रोशनी को बनाया है। खेत में सब कुछ देख करके ऐसा लगता था जैसे खेत की प्रत्येक चीज़ भगवान को प्रेज कर रही हो, भगवान की प्रशंसा कर रही हो। मैं सेलिब्रिटी की तरह महसूस करता था। जितने भी पक्षी हैं, घर हैं, फील्ड है, उन सब के बीच में अपने आप को एक राजा, एक प्रिंस की तरह महसूस करता था। आसमान में नए बादल बने हुए थे और इन सब के बीच में मैं एक फेमस स्टार, एक सेलिब्रिटी की तरह अपने आप को फील करता था। सूरज जिसकी रोशनी हर बार वापस आ जाती थी, मैं केयरफ्री होकर के दौड़ता रहता था, इधर उधर भागता रहता था, दिल खुश हो जाता था और इसके साथ में मैं गाना भी गाता था बिना किसी परवाह के। बाद में पोइट थोड़ा दुखी हो जाता है और कहता है, उस समय तो मैं एक बकरी के बच्चे के समान छोटा था। समय ने मुझे पता नहीं कहाँ कहाँ ट्रेवल करवाया, कहाँ कहाँ घुमाया। उस वक्त मेरे मैं बिल्कुल केयरफ्री था और बिना किसी चिंता के सो जाता था, बिना किसी चिंता के उठ जाता था और टाइम की बिल्कुल भी परवाह नहीं करता था। लेकिन आज मैं जब उठ चुका हूँ, यानी कि यहाँ पर पॉइंट बात कर रहा है कि अब मैं बड़ा हो चुका हूँ, अब मैं बच्चा नहीं रहा। लेकिन जब मैं बच्चा था तो समा जो जो बचपन था वो बहुत ही छोटा था। समय ने मुझे संभाला, लेकिन मेरी आज स्थिति समुद्र की तरह हो चुकी है जो बिल्कुल लॉक है। तो इस तरह से पोएम समाप्त होती है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye.